आज बन रहा है अतरंगी किचन में paneer roll, जिसे आप Vrat में भी खा सकते हैं। बिल्कुल ये Vrat फ्रेंडली है, आप तुरंत इस वीडियो को देखिए और झटपट से बनाना शुरू कर दीजिए। तो पहले रेसिपी तो देख लीजिए। तो सबसे पहले मैंने एक कढ़ाई ली, उसमें मैंने डाला एक कप समाके चावल और एक कप साबूदाना। नॉर्मल जो साबूदाना आता है वो, और चावल जो Vrat में चावल खा सकते हैं ना, समाके चावल, कई जगह उसको मोरधन भी बोलते हैं वो। उसको मैंने बिल्कुल लो मीडियम गैस पे हल्का सा इनको भून लिया है कि इनकी जो आ, सीलन रहती है वो हट जाए, बस ज़्यादा हमें नहीं भूनना है। उसके बाद इसको रूम टेम्परेचर पे हमने ठंडा कर लिया और वो मिक्सी में डाल के इसको एकदम बारीक आटे की तरह पीस लिया इसने। देखिए इतना अच्छा एकदम बारीक पाउडर बन के तैयार हो गया है कि ये लीजिए हमारा Vrat का आटा बन के तैयार हो गया। इससे ना आप बहुत कुछ बना सकते हैं, इससे ढोकला भी बनता है और इससे ना पराठा भी बनते हैं, मालपुआ भी बनता है। बहुत यूज़फुल आटा है ये। तो आज हम बना रहे हैं लेकिन पनीर टिक्का रोल। तो यहाँ पे मैंने आटे में थोड़ा सा ना अच्छे से छान लिया है आटे को मैंने दो से तीन बार, ताकि जो बारीक आटा है वो हमें मिल जाए और मोटा मोटा आटा अलग हो जाए। उसको मैंने दोबारा मिक्सी में डाल के पीस लिया था। तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा तेल डाल दिया, थोड़ा सा सेंधा नमक डाल के इसको आटा अच्छे से गूंद लिया। आटा थोड़ा गीला लगाना, क्योंकि ना ये फूलने के बाद ना थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। तो थोड़ा गीला आटा लगा के मैंने थोड़ी देर के लिए इसको रेस्ट करने के लिए रख दूँगी, ऊपर से थोड़ा सा तेल लगा दूँगी। ये देखिए, अब चलिए हमारा आटा लग गया है तो इसको साइड में रख देते हैं। अब हम पनीर तैयार कर लेते हैं फिलिंग के लिए। तो यहाँ पे मैंने 300 ग्राम पनीर लिया है, जिसको मैंने क्यूब्स में काट लिया है। अच्छे से इसको काट के रख लेंगे। बिल्कुल पनीर आप खा सकते हैं Vrat में, कई लोग पूछते हैं पनीर खा सकते हैं, जब आप दूध खा सकते हैं, पी सकते हैं, चाय पी सकते हैं, तो आप पनीर भी खा सकते हैं। अब मैंने एक मिक्सी में दो टमाटर लिए हैं और छोटा सा टुकड़ा अदरक का डाल के उसको पीस लिया है। अब मैं यहाँ पे कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ, मूंगफली का तेल मैं यूज़ कर रही हूँ, आप चाहें तो घी में भी इसको बना सकते हैं। अब थोड़ा सा डाल देंगे एक चम्मच इसमें एक जीरा डाल देंगे और जो हमने प्यूरी बना के रखी थी टमाटर अदरक की वो इसमें डाल देंगे और अच्छे से जब तक कि इसका तेल ना छूटे तब तक इसको अच्छे से कुक करना है हमें, बिल्कुल ड्राई बनना चाहिए ये। ये देखिए बहुत अच्छे से इसका ऑयल सेपरेट हो चुका है, तो ये बिल्कुल तैयार है हमारा। अब इसमें मसाले डाल देते हैं हम। मसाले में मैं यहाँ पे डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी, थोड़ा सा धनिया पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्ची और थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा सेंधा नमक भी डाल देंगे। और सारे मसालों को आप अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा एडजस्ट कर सकते हैं। अब मसाले हमारे अच्छे से भुन चुके हैं। अब यहाँ पे हम डाल देंगे दो चम्मच गाढ़ा दही। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए। दही को भी हम अच्छे से इस मसालों के साथ मिक्स कर लेते हैं। बहुत अच्छे से जब ये मिक्स हो जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे पनीर। बस ये ऑयल सेपरेट हो चुका है। अब इसमें हम पनीर डाल देंगे और पनीर को भी अच्छे से मसाले में कोट कर लेंगे और बिल्कुल फिलिंग के लिए हमारा पनीर टिक्का तैयार है। ये देखिए देखने में कितना यमी और टेम्पटिंग लग रहा है, कहीं से नहीं लग रहा है कि ये हम Vrat के लिए बना रहे हैं। करीब आधे घंटे बाद ये देखिए आटा हमारा बहुत अच्छे से सेट हो चुका है। हमें इसको अच्छे से गूंथ लेना है आटा, बहुत ज़्यादा, जितना ज़्यादा आप आटे को आ, सिमड़ेंगे या गूँथेंगे ना उतना ही ज़्यादा ये लचीला हो जाएगा, तो और इतना आसानी से बिल्कुल ये बन पाएगा।
इस लोई से हम अब रैप तैयार करेंगे। इसको बढ़िया एक रोटी जितना या रोटी से थोड़ा सा बड़ा मैंने यहाँ पे इसको बेल लिया है। ये ना आटा इतना अच्छा हो गया है कि ये बहुत आसानी से बेल रहा है, बिल्कुल भी ना किनारियाँ फट रही हैं इसकी, कुछ भी नहीं। देखिए कितने अच्छे से ये बेल चुका है। तो इसको एक तवे पे डालेंगे। अब दोनों तरफ से घी लगा के बढ़िया से इसको सेक लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही शानदार रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आती रहती हूँ। और बेल आइकन को भी दबा लीजिए ताकि मेरी आने वाली सारी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचती रहे। अब ये देखिए हमारा रैप बिल्कुल आगे पीछे से सिक के तैयार हो गया है। तो यहाँ पे मैंने अब लगा रही हूँ हरी चटनी, जिसको मैंने सिंपली धनिया, पुदीना और हरी मिर्ची और सेंधा नमक डाल के पीस लिया है। अब यहाँ पे जो हमने पनीर तैयार किया था वो इसमें फिल कर देंगे और बढ़िया से इसको रैप कर देंगे। अभी जाइएगा नहीं, अभी हम इसके साथ में डिप भी बनाने वाले हैं। तो रैप हो गया तैयार। तो डिप के बिना तो लेकिन मज़ा ही नहीं आएगा। तो यहाँ पे मैंने सिंपली एक खीरा को कद्दूकस कर लिया है और फिर इसमें डाल दिया है मैंने एक कप गाढ़ा वाला दही। उसमें डाल देंगे थोड़ा सा सेंधा नमक, थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ी सी काली मिर्ची और हरा धनिया। सबको एक साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दही को आप गाढ़ा ही लीजिएगा, पतला दही लेंगे ना तो बिल्कुल रायते जैसा हो जाएगा वो, और तो डिप में ना मज़ा नहीं आएगा। तो यहाँ पे हमारा डिप और पनीर टिक्का रोल तैयार हो गया है। तो व्रत में पनीर टिक्का रोल के मज़े लीजिए। और आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना, और अच्छी लगी हो तो लाइक करना, और नहीं अच्छी लगी हो तो डिसलाइक भी कर सकते।